पहले दिन से और 14 वर्ष की उम्लु पूरी दिने तक वो कफ के प्रभाव में होता है मतलब सीधा सा यह है कि बच्चे को बच्पन में सबसे ज़्यादा कफ के ही रोग हुए है सबसे ज़्यादा बार-बार सर्दी होगी बार-बार खासी होगी बार-बार जुखाम होगा बार-बार गला दुखेगा बंसलाइटिस होगा यह सब बच्चपन जो होता है कफ के प्रभाव में फिर चौदे वर्ष की उम्र से शुरू करके लगवक साथ वर्ष की उम्र तक आज के जमाने में यह साथ वर्ष कम होगया चानीस तक ही होगया पुराने जमाने में ये साथ तक होता है। चौदे वर्ष की उम्र से 40 वर्ष की उम्र तक जो व्यक्ति है। इस्त्री हो या पुरुष वो पित्त के प्रभाव में होता है। मानि 14 साल से लेके 40 साल तक जितने भी रोगोंगे 99% जो पित्त के था। यह 40 साल मैंने किया। आयोवेट तो 60 साल की बात करता है, ये 40 साल मैंने इसलिए किया है कि मेरे पास सब्सक्राइब हैं जो बात के हैं 40 की उमर में उनको घुटने के जर्व, कमर के जर्व, कंदे के जर्व, सब शुरू है, आधनिक जमाना है, इसलिए इसमें बात सबसे बिड़ा हुआ है, तो 40 की उमर से हम शुरू करें और जीवन के आखरी दिन तक सबसे जादा बात का असब होगा, दिनर के जीवन में उमर के आखरी दिन तक तो आपको सबसे जादा होगा, तो बात के रोग होंगे 40+, पित्व के होंगे 14+, 14+, और कफ के होंगे 1+, या 0+, इतनी मोटी बात की बार अब हम पढ़ते हैं अश्टान हिर्दयम के सूत्र पर. यह भूमिका मुझे बनाना इसी है जरूमिका कि मोटी जानका ही हमारे है। अश्टानिहर्द्यम में बागवट्टी जी कहते हैं कि जिन्दगी भर बात, पित, कफ को संतुलित रखना ही सबसे बड़ी कला है और कोशल है। सारी जिन्दगी आपको एक ही काम करना है प्रयास पूर्वत कि हमारा बात, हमारा पित, हमारा कफ हमेशा से सुरक्षित रहे, नियवित रहे, संतुलित रहे, जितना चाहिए उतना बात रहे, जितना चाहिए उतना पित रहे, जितना चाहिए उतना बात, पित, कफ हमारा रहे तो इसके लिए क्या करना है, वो साथ हजाब सूत्र है, उसमें से पहला सूत्र, बहुत छोटा सा सूत्र है, आपकी जीजिए, फिर मैं आपको समझाओंगा कि ये सूत्र का मदलब क्या है और इसका असर पुछता में है, बाद के तिक अपको जीमन भर संपलिक रखना है, तो कभी भी खाना खाने के तुरंट बाद पानी नहीं किलना है, इतना साइस नहीं किलना है, कभी भी जीवन में खाना खाने के बाद तुरंट पानी नहीं किलना है, लिख लिए आपने, चलिए, अब इसको समझते हैं, क्या कहा ये, बाद भट जीए, खाने के बाद पानी नह अब आद इसको उड़ना करके देखिए कि हम तो रोज यही करते हैं मैंने सौव ऐसे नियान्य लोगों को देखा है कि वो पानी लिये बिना खाना नहीं खाते हैं पानी पहले होता है तो बाट में होता है बहुत सारे लोग तो खाने से जादा पानी पीते जो चार रोटी के टुपड़े खाये कर पानी पिल घाते आ Damn ऐसी इस्थ्रत एसी आश्फा में बाग बट जी इंकुल ऐसी बात कैरें कि पानी ही नहीं पिना ठाने के दूसक और कारन क्या है बाग क्या है यो नहीं पिना है यह जानना बहुत जूस्ता है हम पानी क्यों न पियें खाने के बाद क्या कारण है बाद ऐसी है कि हमारा जो शरीर है ये शरीर का पूरा केमर है हमारा पेड ये पूरा शरीर चलता है पेड की ताकत से और पेड चलता है भोजनी ताकत से जो कुछ भी हम खाते है वो ही हमारे पेट की ताल है हमने दाल खाई, हमने सब्जी खाई, हमने रोटी खाई, हमने अचार खाया, दही खाया, लसी पिया, कुछ भी, दू, दही, चाच, लसी, पल, आदी ये सब कुछ भोजन के रूप में हमने गर्ण किया, ये पेट को उर्जा देता है आप कुछ भी खाते हैं, सब कुछ पेट आपके लिए पूर्जा का आधार बनता है। अब हम खाते हैं तो पेट में सब कुछ जाता है। पेट में जोता सा स्थान होता हैं इसको हम हिंदी में कहते है आम अशाहिए। कभी आप एनोटोमिका, फिजियोलोजी का को एक कलेंडर आजकल आते हैं, शरीर विज्ञान के, जिसमें शरीर के एक एक कलेंडर खरीब लीजे, दस-पंदर लोगता आएगा, घर में तामकर रखिए, उस कलेंडर में आपको बताया जाएगा, आपका पेट में जो नाभी इ उसके बिल्कुल लेफ्ट में एक इस्थाने उसको आमाशय केते हैं, उसी इस्थान का एक दूसरा नाम है जठर, और उसी को अंग्रेजी में कहते हैं, एपिगेस्ट्रियम, आमाशय, जठर, एपिगेस्ट्रियम, ये एक ही इस्थान के तीन नाम, एक अंग्रेजी में है, पुर्जाबी में क्या कैता है इपिगेस्पिम तो हमारे इप्ता पुर्जाबी में पुमेंदा कहते है यह इस्थान हमारे शरीर का सबसे महतु का इस्थान है एपिक एस्पियम या आमाशय या जज़र क्योंकि सारा खाना इसी में आज़र ये खैली की तरह से होता है बहुत छोता इस्थाना इसमें अधिक से अधिक साड़े तीन सब ग्राम खाना आसा उससे जादा नहीं आसा बड़े ज़र तो हम कुछ भी कराते हैं सब कुछ ये आमाशय या आज़र अब आमाशय ये क्या होता है खाना जैसे ही पहुँचता है ये बगवान की व्यवस्था है ये शरीव में है तुरंत इसमें आग जल जादी अगनी आमाशय में अगनी होती उसी को करते हैं जटर अगनी मिलाके बोलते हैं जटर आगनी ये जो जटर आगनी है ये आमाशय इस्थान में प्रदीप होने वाली अगनी है आग है ये आग ऐसी ही होती है जैसे रसोई गैस की आग आग की रसोई गैस है ना LPG सिलिंडर से जो क्लेक्टिड है आपने स्विच आग किया आग जल गए ऐसी पेट आग जैसे आपने खाना खाया तुरंत आग जल गए ये आटोमेटिक है रोटी का पहड़ा पहड़ा तुकड़ा आपने मुँ में डाला इधर आग जल गए जटर गए ये अगनी तब तक जलती है जब तक खाना पचता है डाइजेस्ट आप खाना खा रहे हैं अगनी जल गए अब अगनी खाने को पचाती है डाइजेस्ट कराती है वो ऐसे ही कराती है जैसे रसोई गैस आपने रसोई गैस में जो स्टोब है उसका स्विचौन कर दिया आज जल गई अब इस पर आपने दूद रख दिया थोड़ा चाबन डाल दिया तो जब तक अगनी जलेगी तब तक थीर बने इसी तरह से आपने पानी रख दिया चाबन डाल दिये अब जब तक अगनी जलेगी चाबन पके रहा पानी के लिए और खुब ठंडा पानी के लिए और कई लोग तो बोतल पर बोतल उतार दिया अब होने वाला एक ही काम है जो आज जल रही थी वो बुझ गए आज अगर बुझ गई तो खाने के पचने की जो क्रिया है वो रुख गए अब हमारे पेट में दो ही क्रिया heut होती है खाने के पचने में एक क्रिया है जिसको हम केते हैं डाइजेशन दूसरी है फर्मेंटेशन का मतलब है सणना और डाइजेशन का माझने है पचना अगर आग जलेगी तो खाना पचेगा खाना पचेगा तो उसका रस बनेगा आयुर्वेट के साथ बोल रहा हूँ आपकी आग जलेगी खाना पचेगा खाना पचेगा तो रस बनेगा जो रस बनेगा तो उसी रस मेंसे मास बनेगा मास जिसको आप फ्रेश करतें उसी रस मेंसे मज़ा बनेगी फिर उसी रस मेंसे रट बनेगा फिर उसी मेंसे वीरे बनेगा फिर उसी मेंसे हड़िया बनेगी बोन्स फिर उसी मेंसे मल बनेगा एक्सक्रीटा स्टूल फिर उसी मेंसे मूत्र भी बनेगा तो मास, मज्जा, रक्त, वीर, मल, मूत्र, अस्थी और सबसे अंत में मेड भी है ये कम होगा जब खाना पचे गाता है और आप जरा ध्यान से सुने इन शब्दों को मास की जरूरत है हमको मज्जा की भी जरूरत है रक्त की भी जरूरत है वीरी की भी जरूरत है अस्थी भी चाहिए, मेड भी चाहिए ये सब हमें चाहिए क्या नहीं चाहिए मल नहीं चाहिए और मूत्र नहीं चाहिए तो मल और मूत्र तो बनेगा जरूर लेकिन वो हमें चाहिए नहीं शरीर को चाहिए नहीं तो शरीर हर दिन उसको छोड़ देगा मल को भी छोड़ेगा मुत्र को भी छोड़ेगा बाकी जो चाहिए शरीर उसको दारत करेगा खाना जब भजम होगा पचेगा तो रस बनेगा रस मैसे मास मज़ा रक्त वीर मलमुत्रस्थी मेज بنेगा मलमुत्र की जरूरत नहीं है शरीर उसको छोड़ देगा बाकी सब चीजों की जरूरत है शरीर उसको धारत कर लेगा ये एक है दूसरी तरफ क्या होगा आग नहीं जलेगी आपने गजागत पानी पी लिया तो वही खाना सड़ेगा और सड़ने के बाद उसमें से जहर बनेंगे तो सबसे पहला जहर जो बनता है खाना सड़ने के बाद उसका नाम है यूरिक ऐसेड कई बार आप डॉक्टर के पास जाते हैं न आप कहने मुझे ये तकलीफ मुझे वो तकलीफ तो डॉक्टर तुरण डाइग्नोसिस करके कहता आपको यूरिक ऐसेड बन रहा है तो वह आपको कहता ये दवा खाओ ये दवा खाओ ये दवा खाओ ऐसे खाओ ऐसे खाओ ऐसे खाओ यूरिक ऐसेड कम करो ये विश है यूरिक ऐसे और ये इतना खतरनात विश है कि अगर आप ने इसको कंट्रोल नहीं किया या बंद नहीं किया तो ये आपके शरीर को उस स्थती में ले जा सकता है कि आप एक कदम भी चल ना सके हैं टोटली बैड रिडिन हो जाए बिस्तर पे ही आपको पढ़ा रहना पड़े पेशाब भी बिस्तर पे निकले और आपको संदास भी बिस्तर पे करनी पड़े यूरिक ऐसे इतना खतरना है वहां तक लेके जाता है तो इसलिए खराब विश है अच्छा नहीं है नहीं बनना चाहिए और यह उधारिक देता है जब खाना सड़ता है तो यूरिक ऐसे जैसा ही और एक विश बनता है शरीर में उसी को कहते है LDL Low Density Lipoprotein माने खराब कॉलेस्टरॉल डॉक्टर एक्सर आपको कहता है आप जाते हैं डॉक्टर कहता हाई वीपी है फिर आप पूछोंगे कारण बता तो कहेगा आपको कॉलेस्टरॉल बहुत है तो कॉलेस्टरॉल कौन सा बहुत है आप और जादा डीप पूछेंगे तो कहेगा LDL बहुत है Low Density Lipoprotein और इससे भी जादा खराब और एक विश है वो है VLDL Very Low Density Lipoprotein ये भी कॉलेस्टरॉल जैसा ही विश है अगर VLDL बहुत बढ़ गया तो बढ़वान भी नहीं बचा सकता अगर कित्ती खराब इस्थिती है शरी और एक उधारण देता खाना जब सड़ता है पेट में तो इसी मैंसे कुछ और भी जहर बनते है उन जहर के कुछ नाम है अंग्रेजी में हम कहते है Triglycerides डॉक्टर आपको डाइगनोस करके कहता कि आपका Triglycerides बहुत बढ़े हुए है समझ लीजिए विश निर्मान हो रहा है शरीद में तो कोई यूरिक एसिट के नाम से कहे कोई कॉलेस्टरॉल के नाम से कहे कोई LDL के नाम से VLDL के नाम से कहे या Triglycerides समझ लीजिए ये सब विश है और ऐसे विश एक सो तीन है मैंने आपको चारवाच नाम ले ये सारे विश तब बनते हैं जब खाना नहीं पचता खाना सड़ता है मतलब समझ लीजिए किसी का कॉलेस्टरॉल बढ़ा हुआ है तो एक ही मिनट में ध्यान आना चाहिए खाना पच नहीं रहा है कोई कहता मेरा Triglycerides बहुत बढ़े हुए तो एक ही मिनट में डाइगनोस कर लीजी आपके खाना पच नहीं रहा है कोई कहता है Ureak Acid बढ़ा हुए तो एक ही मिनट आपको लगना चाहिए ये समझने में खाना पच नहीं रहा है क्योंकि खाने के पचने पर इन में से कुछ नहीं बनता खाने के पचने पर बनता है मास, मज्जा, रक्त, भीरे, मल, उत्र, हस्ती, मेर ये सब पचने पर बनता है नहीं पचने पर क्या बनता है यूरिक ऐसे, ट्राइकलिस्ट्राइड, कॉलेस्ट्रॉल, LDL, VNDL ये सब बनते हैं और ये ये आपको रोगों का कारण बना देते हैं मने आपके शरी को रोगों का धर बना देते हैं तो हमें ध्यान किस बात पर देना है इसमें बी में सबसे जादा ध्यान ये देना है कि जो हम खा रहे हैं वो पूरा ठीक से पचना चाहिए और खाना ठीक से पचना चाहिए इसके लिए पेट में आग जलनी ही चाहिए क्योंकि बिना आग के खाना पकता नहीं है और पचता भी भी रसोई में आग नहीं है आप कुछ नहीं बना सकते पेट में आग नहीं है कुछ नहीं पचा सकते तो महत्यू की बात है खाना खाना नहीं महत्यू की बात है खाने को पचाना आपने क्या खाया कितना खाया यह इंमेटीरियल है कोई कहता मैंने 100 ग्राम खाया कोई 200 ग्राम कोई 500 ग्राम यह इंमेटीरियल है पचाया कितना उसमें से वो मेटीरियल है वो महत्यू खाया आपने रिपोर्ट कार्ड बहुत खराब 500 ग्राम खाया और उसमें से 200 ग्राम भी पचा नहीं सके तो बहुत खराब अगर 100 ग्राम खाके 200 ग्राम खाके पूरा पचा लिया तो बहुत अच्छा आपका रिपोर्ट कार्ड है तो हमें ध्यान ये रखना है कि खाना खाना महतु का नहीं खाने को पचाना और खाने को पचाने के लिए महतु की चीज है अगनी तो अगनी जलेगी तो खाना पचेगा इसका मतलब खाना खाते ही पानी नहीं पिएंगे तभी अगनी जलेगी तभी खाना पचेगा तब ही उसमें से मास मज़जा रख तो ये मलमूत्र बनेगा तो ये सूत्र दिया गया खाना खाते ही तुरंट पानी नहीं पीना इतनी देर तक हाँ बहुत अच्छा सवाज यही सवाल आना ही चाहिए आपके मन में कि ठीक है बात तो अभी समझ में आ गए कि ठीक हाने के तुरंट आप तो पानी नहीं पीना नहीं कितनी देर तक अब ये जो देर वाला किस्सा है इसको समझ ले हम जो खाना खाते हैं उसके पचने की तीन अवस्थाएं है पहली अवस्था ये है कि जो कुछ आपने ठोस खाया और द्रव खाया ये दोनों एक दूसरे में मिक्स होता है सॉलिड और लिक्विड अब सॉलिड और लिक्विड एक दूसरे में मिक्स होता है तो खिचुडी बनता है उसको पेस्ट कहते हैं अंग्रेजी हिंदी में कहते हैं तो खिचुडी तो आपके शरीर में खाया हुआ solid और liquid दोनों एक दूसरे में mix होता पेस्ट बनता, ये पेस्ट बनने की अवस्था एक घंटे 30 मिनट तक रहती है शरीर में, और एक घंटे 30 मिनट तक ही अगनी भी जलती है, पेप में, अगनी का सबसे बड़ा काम है खिचुडी बनाना, solid औ और इक घंटे 30 मिनट के बाद अगनी अपने आफ कम हो जाती है, बुझ तो नहीं जाती है लेकिन कम हो जाती है, उसके बाद क्या होता है, उसके बाद आपके खाने का रस बनना शुरूरू होता है, अब आप जानते हैं, कि जब भी किसी चीज़ का रस बनेगा, तभी उसम पानी की जरूरत आएगी आपको अगर मैं ये कहूं कि आम का रस बनाएगे तो आम कच्छल का उतारेंगे फिर उसका पल्प निकालेगे फिर पानी मिलाएगे तब ही रस तयार होगा वो पानी चाहे दूब की रूप में मिलाएगे या सीधे पानी मिलाएगे जब भी रस निर्माण होता है बिना पानी के नहीं होता तो जब देड़ घंटे के बाद ही रस बनना है तो आप खाना खाने के देड़ घंटे के बाद ही पानी पिना कुछ लोग ऐसे हैं दुनिया में जिनको खाना खाने के एक घंटे के बाद ही रस बनने लगता है कुछ ही लोग हैं बाकी सबको नहीं बनता जो लोगों को एक घंटे में बनने लगता है वो वो लोग हैं जो बहुत महनत करते हैं खेत महल चलाते हैं, फाबला चलाते हैं, पत्थर तोड़ते हैं सरद पर रिक्षा खीच के ले जाते हैं ठार गाड़ी लेके जाते हैं जो बहुत महंती लोग हैं उनको पेट में खाला खाने के एक घंटे में ही रस बगने लगता है तो वो लोग जो ज़्यादा महनल करते हैं वो खाने के एक गंटे बाद ही पानी पी सकते हैं लेकिन जो आपके जैसे मेरे जैसे लोग हैं कम महनती हैं हमको डेड़ गंटे बाद ही पानी पीना अच्छा है तो clear हो गया खाने के तुरन बाद पानी नहीं पीना है डेड़ गंटे के बाद पानी पीना है, जितनी एक्षा करें उतना, एक गिलास, दो गिलास, तीन गिलास, पाँच गिलास, आपकी जितनी capacity ने पीने की, जितनी प्यास लगी है उतना आप पी सकते हैं, बहुत अच्छा, अब ये तीसरा सवाल आ गया, तीसरा सवाल ये आ गय कि खाने के पहले पी सकते हैं, क्या खाने के बाद का तो समझ में आ गया, दिगड़ गंटे में, खाने के पहले वाली बात समझनी है, खाने के पहले हम पानी पी सकते हैं, जितना चाहें उतना पी सकते हैं, लेकिन समय का उसमें ध्यान रखना है, खाना खाने से 48 मिनट पहल नहीं गजाताँ और बात पानी पीना शुरू करते हैं तो पानी मूह बात में जाता है और और बात में सभी अंभू नहीं जाता है मास में b horribly जाता है और अंत में पानी जो surplus होता है मानए जरूरब से ज़्यादा होता शरीर को वो मूत्र पिंड में आके एकठा हो जाता है बात में आप यू मूत्र के साथ उसको बाहर निकालते थे तो मूँ में पानी शुरू किया मूत्र पिंड तक आने में उसको 48 मिनिट ही लगता है तो आयरुवेट में ये कहा गया कि जब 48 मिनिट पूरा हो जाए और मूत्र पिंड में स्थिर हो जाए तो बेट तो खाली हो गया ना तभी खाना खाना माना खाने के पहले 48 मिनिट में आप आप पानी पी सकते है जितना चाहें उतना पी सकते हैं 1 गिलास, 2 गिलास, 3 गिलास quantity आपकी capacity के उप़र है तो खाने के पहले पानी पीना है तो अगता है यह सुमझ में खाने के बाद पीना है तो देड़ धिंटे अब आखरी प्रश्णा है का खाने के बीच में बीच में पीने के लिए कहा गया है कि कोई जब preparation है तो पी सकते हैं एक या दो क्या ओसकती है मान लो खाना खाते-खाते गल्ले में फस गया अब मजबूरी आते तो आप पानी कीसा है एक सिर्प्या थोुआ अगरे थो ठीक हैं और एक मजबूरी आसकती है खाना खाते-खाते C competit तो फिर समस्य आदे, तो भी आप एक दो सिप्ती सकते हैं, और एक तीसरी ऐसी ही एक मजबूरी है, वो मजबूरी आयुनेट में ये कही गई है, कि जब आप दो अन्न का खाना खाएं, तो बीच में जरूर पानी पीना है, दो अन्न का खाना मतलब रोटी खा रहे हैं गेहू और चावल भी खाना है आपको, चावल एक अन्न है, ये हूँ दूसरा अन्न है, मक्की की रोटी खा रहे हैं, और उसके साथ चावल खा रहे हैं, मक्की एक अन्न है, चावल दूसरा है, बाजरी एक अन्न है, चावल दूसरा है, जब भी दो अन्न का खाना आप खाते हैं, तो एक अन खाने के बाद दूसरा काने से पहले थोड़ा पानी जरूर पीना पानी बारे नहीं पिए तो नफ़सान कुछ नहीं होगा लेकिन पीएंगे तो फाइदा बहुत होगा जाने के बाद पाद तो एक ये कर के बताऑ हूँगा हम जब पानी पीएंगे तो दो अन्न का खाना जब हम खा रहे हैं गेहूं खार या रोटी अब हमको चावल शुरू करना है तो रोटी खाने के बाद चावल शुरू करने के वाले एक दो सिर्थ पानी पी लेज़े क्यों पीलें आपके पेट में एंजाइम्स जो है न पचाने के लिए तो अलग अलग है गेहूं को पचाने के लिए अलग अलग है चावल वाले अलग है मक्की के अलग है, बाजरी के अलग है जुआर के अलग है, सभी अन्न को पचाने के लिए अलग है तो जब आप रोटी खा रहे थे गहोंगी, तो रोटी वाले एंजाइम सक्री हैं, को एक्टिव हैं, रोटी को बचाने के लिए सारी व्यवस्था कर रहा है, अब अचानक से चावल खाना शुरू किया, तो चावल वाले एंजाइम को सक्री करना पड़ेगा, और रोटी वाल और कोई तीसरा है निखा रहे हैं, तो फिर बीच में थोड़ा सा पानी पी लेज़े, ये पानी बीच में जो पीना है, वो एक दो सिप से ज़ादा लेगा, इस पर मैं उत्तर दूंगा, लेकिन थोड़ी देर के बाद, अभी हम जो बात कर रहे हैं, वहां तक सीमित हैं, मजबूरी है, लेकिन पॉजिटिवली जो बिना मजबूरी का काम है, वो ये कि एक अन्द खाने के बाद दूसरा शूरू होने से पहले दो तीन से पानी पी लिजे, उसके बाद दूसरा अन्द शूरू करें, अब आखरी बात जो इस एक नियम से जोड़ी हुई है, वो य जूस पी सकते हैं, फल का रस, कोई भी फल का रस पी सकते हैं, दूसरा कहा गया कि खाने के तुरंद बाद आप चाहें, तो लस्सी पी सकते हैं, और तीसरा कहा गया कि खाने के तुरंद बाद आप चाहें, तो दूब पी सकते हैं, तुरंद खाने के बाद अगर पीना चाह तो एक तो जूस भी सकते हैं, दूसरी लसी पी सकते हैं, तीसरा धूर पी सकते हैं, अब बहुत अच्छा सवाल पीछे से आगया, इसका भी कोई टाइम है? हाँ है, आयो बेग में बिना टाइम के कुछ नहीं, हर चीज के खाने का टाइम, मुंपली का दाना कब खाना माखी डाल, हर एक चीज का काईम फिक्स है, इसी के साथ हजार सूत्र है, लेकिन आप घवराइये मत, इतने जादा नहीं बताऊँगा, नहीं तो कंच्यूजन हो जाएगा, मैं आपको सीधे-सीधे कुछ 20, 25 या 50 सूत्र भी बताने वाला हूँ, जी, जूस पीना, इसमें सबेरे ही पी सकते हैं, आप पूझेंगे क्यों, बात सीधी सी ये है, कि फल को या जूस को पचाने वाले जो एंजाइम्स हैं हमारे पेट में, वो सबेरे ही सबसे ज्यादा होते हैं, तो सुबह के समय अगर आप जूस पी रहे हैं या फल खा रहे हैं, तो जूस का एक एक आप के शरीर में डाइजेस्ट हो जाएगा, और वही जूस रात को पिएगे, तो वो सब फलश आउट होगा यूरिन के साथ, उसका कुछ भी उपयोग नहीं आए, तो सुबह सुबह जूस पीना सबसे अच्छा है, हरे इक मून उसकी पचे हमारे शरीर को, दुपहर के समय लसी पीना ही सबसे अच्छा है, क्योंकि दुपहर के समय हमारे प्रिट में जो एंजाइम्स होते हैं, वो दही को और लसी को डाइजेस्ट कराने वाजे हैं, दुपहर को, तो दही या दही की कोई भी चीज़ खाना, दुपहर को ही सबसे अच्छा है, नुकसान थोड़ा ह कब होगा, जब आपकी उमर 40-45 क्रॉस कर जाएगे, 40-45 तक तक तो क्या आप मैंने बता पित्त का प्रभाव है, पित्त का प्रभाव ऐसा प्रभाव होता है, जो दूसरे सब को कंट्रोल कर लेता है, तो उस पर भी मैं आऊँगा थोड़ी देर में, जो दो गिलास लसी पी तो जो गाओं में अभी मेहनत कर लेते हैं, हिम्मत उनमें है, उनके लिए तो कुछ चीजे एक्सेक्शन में आ जाती है, मैं बात कर रहा हूं आपकी, आपसे मतलब जो शरीर शर्म जादा नहीं करते हैं, शहर में रहते हैं, ऐसे लोगों के लिए मैं आईरुवेत के नियम की राब को, लसी पीएंगे दुपहर को, जूस पीएंगे सबेर को, दूद का सबसे अच्छा समय है सूर्यास्त के बार, जब तक सूरज नहता है, दूद को पचाने वाले एंजाइन स्पेट में नहीं आते हैं, जैसे ही सूरज दूप जाता है, दूद को पचाने वाले पिला के स्कूल भेजना पड़ेगा है। जूस पिला कर देजाएं बच्चे ठीगी रहते हैं दौणी पिना जबा इसलिए नहीं कि उनके शरीर में इक्षा नहीं होगी क्योंकि एंजाइम्स नहीं है आप जबरजस्ती पिलाते हैं सुबह के समय किसी भी बच्चे की दूद पीने की इक्षा नहीं होती आप मार के पीट के जबरजस्ती अपना फोर्स दिखा कर उसको पिला देते हैं इक्षा क्यों नहीं होती क्योंकि पेट में इंजाइम्स ही नहीं है उसको पचाने आप इसी इक्षा भी नहीं होती तो वो सही है इक्षा नहीं होती कर दीजे आम दही किला ये लसी किला ये मठा पिला ये जो पिना और शाम का समय फिक्स कर दीजे दूट का और आ कि आले किं पिना प्राइब में ने पता हूं सेकेंडوس कर घुड़ी में पीना है कि खाने कंगे पहले पिना है तो nggak पीना है तो तब अधानेक भीण में बкиना है जब दोन हम का खाना टाएum या कोई मजबूरी आजाए, खासी आगया या गले में खाना फ़स गया और खाने के तुरंट बाद दूसरी कोई चीज पीनी है पानी को छोड़ कर तो लस्ती पीने है, दूप पीना है और जूस पीना है